Hello friends, welcome to my channel. आज हम त्रिदोष के बारे में देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो त्रि मतलब क्या होता है कि तीन, ठीक है, और दोष मतलब कि क्या, कि ये जो दोष रहते हैं ना वो हमारे शरीर में रहते हैं। यदि वह साम्यावस्था में रहते तो हमारे शरीर जो है उसको वो ठीक बनाए रखते हैं, ठीक है ना, स्वस्थ बनाए रखते हैं यदि वह साम्यावस्था में रहते हैं तो। लेकिन जब यह विषम अवस्था में रहते हैं या फिर अपन जैसे बोल सकते हैं कि जब ये बड़े रहते हैं या फिर बहुत ज़्यादा इनकी वृद्धि होती है या फिर इनका क्षय होता है, है ना, उस टाइम पे ये क्या करते हैं कि हमारे शरीर में व्याधि जो है उसको कॉज करते हैं, ठीक है, व्याधि जो है उसको कॉज करते हैं। तो यह क्या करता है कि हम इसे दोष क्यों कहते हैं, क्योंकि यह धातु को और मल को यह दूषित करते हैं, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, दोष कहते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमने बोले कि त्रिदोष, ओके। तो तीन दोष होते हैं, ठीक है, कौन कौन से होते हैं, तो वात, पित्त और कफ, ठीक है। तीन दोष कौन कौन से होते हैं, वात, पित्त और कफ, ठीक है। तो वही मैंने बताई कि त्रिदोष जो है it should be in the साम्यावस्था, है ना, and due to increase और decrease in the doshas it causes a disease, ठीक है। तो जब अगर ये साम्यावस्था में नहीं रहता है, जब ये साम्यावस्था में नहीं रहता है तब ये क्या करता है कि डिसीज़ को कॉज करता है, ठीक है, कोई भी व्याधि जो है इसको कॉज करता है, ठीक है, ओके। नाउ हम बताएंगे इसमें कि वात का क्या है गुण जो है उसमें चल गुण रहता है वात में, है ना, वात जो है दोष में उसमें चल गुण रहता है। उस चल गुण के कारण क्या करते हैं कि जो पित्त और कफ है वह उसके कारण घूमते हैं, उसके कारण वह चलायमान वो नहीं होते चलायमान, उनको चलाता कौन है, तो वायु चलाता है, वात चलाता है, ठीक है ना। तो वात का चल गुण होता है जिसके कारण कि पित्त कफ को वो लेके जाता है, ठीक है, ओके। अब हम बताएंगे, आपको तो सबको पता ही है कि हमारा जो शरीर है वो पूरा पंचभौतिक है, है ना। हमारा शरीर जो है पंच महाभूत से बना हुआ है। हम जो आहार भी ग्रहण करते हैं वह भी कैसा है कि वो पंचभौतिक है, है ना। तो जो वात जो दोष है, मतलब कि हमने जो देखे वात पित्त कफ दोष, तो उनकी उत्पत्ति किस तरीके से होती है वो देखेंगे हम अब, ठीक है। तो वात जो है, वात जो है वो पंच महाभूत से ही बना है, परंतु उसमें जो अधिक्य है, मतलब कि कौन सा महाभूत उसमें अधिक्य है, तो वायु महाभूत जो है उसमें वात दोष में अधिक्य रहता है, है ना। इसलिए हम बोलते हैं कि वायु जो है, वायु महाभूत जो है उससे वात जो है वह बना है। क्योंकि क्या होता है ना कि जो वायु में जो गुण रहते हैं, वायु महाभूत जो है, वात जो है, है ना, वायु महाभूत महाभूत में जो जो गुण रहते हैं वही गुण जो है हमको वात दोष में देखने को मिलते हैं। इसलिए हम क्या बोलते हैं कि यह जो है इसमें वात महाभूत जो वायु महाभूत है उसकी प्रधानता है, ठीक है, समझ आ रहा। फिर उसके बाद पित्त, पित्त दोष जो है उसमें भी वह पंच भौतिक ही है, मतलब पंच महाभूत से ही बना है, लेकिन अधिक्य किसका है तो अग्नि का अधिक्य है, ठीक है। इसमें कौन सा महाभूत का अधिक्य है तो अग्नि महाभूत जो है उसका अधिक्य इसमें रहता है पित्त दोष में, ठीक है। अब अग्नि महाभूत जो है ना उनके जो जो गुण रहते हैं, ठीक है, उनका जो जो गुण है, जैसे कि अपन बोल सकते हैं ना तीक्ष्ण, उष्ण, है ना, ये सब जो है ये अग्नि महाभूत का जो गुण है वही गुण जो है वो पित्त में, पित्त दोष में भी पाया जाता है। इसलिए क्या बोला गया है कि उसका जो है अग्नि महाभूत जो है उसका क्या है कि उससे वो बनता है, ठीक है, उत्पत्ति होती है पित्त दोष की। फिर कफ दोष की बात करते हैं तो जो कफ दोष है उसमें कौन-कौन से जो महाभूत प्राधान्य है तो जल और पृथ्वी, ठीक है। तो जल और पृथ्वी जो है यह महाभूत कफ दोष में प्राधान्य होते हैं। और आपको तो पता ही है कि जल का गुण क्या होता है, जल महाभूत जो है उसका गुण और पृथ्वी महाभूत जो है उसका गुण, है ना। तो वो सभी जो गुण है वह हमें कफ में देखने को मिलते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि कफ दोष जो है उसकी उत्पत्ति कौन-कौन से महाभूत से हुई है, जिस किसका उसमें प्राधान्य है कौन से महाभूत का, तो हम बता सकते हैं कि जल और पृथ्वी महाभूत, ठीक है। तो ये जो एग्ज़ाम में आता ही है फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम में, ओके, कि मतलब कौन-कौन से दोष जो है उसमें कौन-कौन से महाभूत प्राधान्य है, उनकी उत्पत्ति किस महाभूत से होती है, तो हमको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। तो वात दोष जो है उसमें वायु महाभूत प्रधान है, पित्त दोष जो है उसमें अग्नि महाभूत प्रधान है, कफ दोष जो है उसमें जल और पृथ्वी महाभूत जो है वह प्रधान होता है, ठीक है। ये अच्छे से याद रखो, ओके। तो वही हमने बताया कि दोष धातु मल मूलम ही शरीरम, ओके। मतलब कि क्या होता है कि जो दोष है और धातु और मल, यही क्या है, यही हमारे शरीर के मूल है। शरीर जो है हमारा इन्हीं से बना है। हमारा जो शरीर है पूरा वो किस किस चीज़ों से बना है, तो वह दोष, धातु और मल से ही बना है। इसलिए क्या बोला है कि दोष धातु मल मूलम ही शरीरम। तो ये इंपॉर्टेंट श्लोक है, ये हर जगह आता है, आपको हर जगह देखने को मिलेगा। अष्टांग हृदय है ना, क्रिया शारीर, क्रिया शारीर में भी मिलता है ये, है ना। तो ये सब जगह जो है ये हमें देखने को मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है, ठीक है, लर्न होना ज़रूरी है। हुँ? दोष धातु मलम मूलम ही शरीरम, ठीक है, मतलब कि दोष धातु और मल जो है यह हमारे शरीर के मूल है, ठीक है ना। ओके, अब हम देखेंगे कि यदि जो है हमारे शरीर में जो दोष है, मैंने क्या बताया कि दोष जो है वो साम्यावस्था में रहना ज़रूरी है। यदि वह साम्यावस्था में रहते हैं तो वह हमारे शरीर को बहुत अच्छी तरीके से रखते हैं, ठीक है ना, है ना, हमारे शरीर जो है उसको स्वस्थ रखते हैं, ठीक है। तो स्वस्थ कब रहेगा हमारा शरीर? जब हमारे दोष में हमारा जो दोष है वह साम्यावस्था में रहेंगे। यदि हमारे शरीर के जो दोष है वह वैषम्य हो जाता है, मतलब कि दोष जो है वह उनकी वृद्धि या क्षय हो जाता है, तो उसके कारण क्या होता है कि हमारे शरीर में व्याधियाँ उत्पन्न हो सकती है। अब उसका कारण क्या है, ऐसा क्यों होता है, है ना। तो ये जो दोष वैषम्य है ना, ये किस क्यों होता है? क्योंकि जो अब हम आहार विहार जो है उसमें कभी-कभी क्या हो जाती है कि हम आ, कुछ गलत आहार विहार जो है उसका आ, सेवन कर लेते हैं। मतलब आहार में यदि हम सपोज़ वात की वृद्धि हो रही है तो अधिक वात वृद्धि आहार विहार का जब हम सेवन करते हैं, ठीक है ना। फिर विहार मतलब क्या हो जाएगा कि हम जो कार्य कर रहे हैं, है ना, जैसे कि बहुत ज़्यादा बैठे रहेंगे, बैठे बैठे सोए सोए रहेंगे, तो उससे क्या हो जाती है, कफ की वृद्धि हो जाती है, है ना। तो ये सभी चीज़ जो है ये आहार विहार के ऊपर ही हमारी शरीर जो है उसका स्वस्थ जो है वो डिपेंड रहता है। मतलब कि हमारा जो दोष है वह उसके अकॉर्डिंग ही रहेगा। मतलब कि अगर हमारा जो आहार विहार हम कर रहे हैं उसके वजह से हमारे दोष में विकृति आती है, दोष में वैषम्य आता है, उसके कारण हमको क्या होता है, व्याधि जो है वह होती है, ठीक है। मैंने क्या बोली थी कि दोष धातु मल मूलम ही शरीरम, क्योंकि हमने बोले थे कि दोष धातु मल मूल मल जो है यह ही हमारे शरीर के क्या है, मूल है, है ना। अब मैं बात करूंगी तो जो जो हमारा जो धातु है, ठीक है, धातु का कार्य क्या है कि धातु जो है वह हमारे शरीर को धारण भी करके रखता है और पोषण भी करता है हमारे शरीर का, ठीक है ना। तो धातु का ये कार्य हो गया। और मल जो है वह हमारे शरीर को सिर्फ और सिर्फ धारण ही करता है, वह हमारे शरीर को पोषण नहीं देता है। तो ये धातु और मल में क्या हो गया, डिफरेंस हो गया, ठीक है। तो अच्छे से याद रखो ये, ठीक है, ओके। तो मैंने फिर बताई थी कि यदि कोई भी दोष वैषम्य होता है तो उसके हमा उसके कारण हमारे शरीर में क्या होता है कि व्याधियाँ उत्पन्न हो सकती है, है ना। तो रोगस्तु दोष वैषम्यम दोष साम्यम रोगतः, ठीक है, तो ये बताया है, ओके। तो अच्छे से याद रखो, ठीक है, ओके। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि वात पित्त कफ ऐसे दोष हमने बताए, है ना। वात पित्त कफ ऐसे दोष है हमारे शरीर में, त्रिदोष। अब उसके प्रकार कौन कौन से हैं? तो वात दोष जो है उसके पांच प्रकार बताए गए हैं। कौन कौन से? तो प्राण वायु, समान वायु, उदान वायु, अपान वायु, व्यान वायु, ठीक है। तो ये पांच इसके प्रकार बताए हैं वात दोष के। पित्त दोष जो उसके पांच प्रकार बताए हैं, साधक पित्त, भ्राजक पित्त, रंजक पित्त, आलोचक पित्त और पाचक पित्त, ठीक है। फिर उसके बाद कफ दोष जो है उसके पांच प्रकार बताए गए हैं। कौन कौन से हैं? तो क्लेदक कफ, अवलंबक कफ, श्लेष्मक कफ, बोधक कफ और तर्पक कफ। तो ये सभी चीज़ हमने देख ली है। तो ये जनरल इंट्रोडक्शन था किसका? दोष का, त्रिदोष का इंट्रोडक्शन हमने बताया, ठीक है। तो ये अच्छे से याद रखो कि दोष मतलब क्या होता है और दोष के साम्यावस्था में रहने पर क्या होता है, और जब वो विकृत हो जाते हैं दोष तो उसके विकृत होने पर हमारे शरीर में क्या-क्या व्याधि उत्पन्न हो सकती है और हमारे शरीर में जो दोष है वो किससे उत्पन्न होते हैं, कौन से उसमें महाभूत प्रधान रहते हैं, वो सब चीज़ हमने देखी, ठीक है। तो ये सभी चीज़ जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी को याद रखना है ये सभी चीज़ें, ठीक है। तो it is general introduction about the that is tridosha, okay. अब इसके बाद हम देखेंगे किसके बारे में, धातु के बारे में देखेंगे, और जो दोष है वात पित्त कफ उसका ब्रीफ भी देखेंगे हम कि उस वो क्या होता है, उनके कर्म क्या होते हैं, है ना, उनका कार्य जो है क्या होता है, और उनके जो वृद्धि क्षय के जो लक्षण है वो कैसे कैसे है, वो सब चीज़ हम सब देखेंगे, ठीक है। तो बी कनेक्टेड, और अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड शेयर करना, ठीक है। और आपको अगर कोई भी जैसे प्रॉब्लम होती है कोई भी टॉपिक में तो आप मुझे comment box पे डाल दो, ठीक है। मैं देखूंगी तो मैं फिर उसके बाद उसमें वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। अगर कोई आपको नया टॉपिक भी चाहिए तो आप डाल दो उसमें, ठीक है। Thank you.